नमस्कार आप सबी का बहुत बहुत स्वागत है आपके साथ मैं हूं का रिश्मा महराश्ट्र चुनाब में सीट बटवारा दोनों ही दलों के लिए तक्रार की वज़े बना हुआ है हाला कि महा यूती में बात सुलज गई है और महस 10 सीटों पर चर्चा होनी है लेकिन बात फसी है महा अगारी में 90 के फॉर्मले में 270 सीटों का मामला तो सेट हो गया है लेकिन बचे 18 सीट अब भी टेंशन की वज़े बनी हुई है अब जाहिर है कि इस 18 में जिस भी महा अगारी के घटके के खाते में जाएंगे वो बड़े भाई का भूमिका निभाएगा लेकिन समाजवादी पार्टी ने भी अपनी मांगे रखकर महा अगारी को फजा कर रख दिया है समाजवादी पार्टी ने साफ अल्टीमेटम ये दिया है कि अगर उनकी मांग नहीं मानी गई तो तमाम मुसलिम बहुल सीटों पार 25 सुमीदवार खड़े किये जाएंगे बहराल अब महा अगारी कैसे इन मसलों को हल करती है ये देखने वाली बात होगी इस पर हम करेंगे चर्चा खास मेमानों का पैनल भी होगा लेकिन सबसे पहले आपको दिखाते हैं एक रिपोर्ट महाराष्ट में सीट शेरिंग पर माथा पच्ची महा अगाडी में सीट बटवारे पर फसी गाड़ी मायूती में दस सीटों पर उल्जा पेज महाराष्ट चुनाओं में महा विकास अगाडी की गाड़ी 90-90 के फार्मूले के बाद भी अटकी लग रही है 270 सीटों पर सहमती तो बनी है लेकिन अब भी 18 सीट पर बात नहीं बन पाई है वहीं CEC की बैटक में राहूल गांधी ने भी कॉंग्रिस की मजबूत सीटों को धठाकरे की शीरसेना को देने पर नाराज की जिदाई थी वहराल समाजवादी पार्टी ने अगाड़ी को अल्टीमेटम दिया है समाजवादी पार्टी ने ता अबू आजमी ने कहा कि पांच सीटे दी जाएं नहीं तो 25 उमिदवार उतारेंगे वहीं बात महायूती की करें यहां सब कुछ तै हो गया है लेकिन अब भी दस सीटों पर सहमती नहीं बन पाई है यह तो अभी सीटों की बात है वहीं मायूती अपने साथी दलों की एकता दिखाने के लिए उनके जंडों का भी इस्तमाल कर रही है शुकरवार को डिप्टी सीम देविन फरनवीज के नामांकन में यह नजारा दिखा था बहराल चुनावी समर में तेजी मंगलवार के बाद और दिखेगी जब नामांकन की तिती खत्म हो जाएगी जो भी हो इस बार चुनाव दोरों ही गटबंदनों के लिए बेहद नाक की लड़ाई है भारत एक्स्प्रिस के लिए मुंबई से अभी शेक पांडे की रिपोर्ट तो देखें दस सीटों पर महायूती में पेंच यहां पर फसा हुआ है महाराश चुना में लेकर महा अगारी की अगर हम बात करें तो 90-90 के फॉर्मले के बाद भी यहां पर भी गारी अटकी हुई है 270 सीटों पर सहमती तो बनी लेकिन अभी 18 ऐसी सीट है जिस पर बात नहीं बन पाई है वहीं अगर सीसी की बैठर की बात करें तो लगातार राखुल गानी ने कॉंग्रस की मजबूत स्थिती को लेकर उद्दब ठाकने की शिफसेना को देने पर नाराज़की जाहिर की थी बैराल समाजवादी पाटी ने भी कहीं न कहीं अगाडी को अल्टिमेटम दे दिया है समाजवादी पाटी ने था अबू आजमी को अभी आपने सुना होगा उन्होंने कहा कि 5 सीटे दी जाए नहीं तो 25 उमीदवार हम उतार देंगे अब इसमें लगातार देखिए पेंच जो है वो फसा हुआ है लेकिन सवाल यह है कि आखिर कैसे कैसे इस समस्या का हल होगा वहीं देखिए महागाडी में जो लड़ाई है वो अभी भी जारी है सीटों को लेकर 18 सीटे ऐसी हैं जिन पर अभी पेंच फसा हुआ है वहीं आपको बता दे कि महायूती में भी लगातार 10 सीटों पर यहां पे बात अभी तक नहीं बन पाई है बेराल काज जो आ रहा है कि जल से जल सीट बटवारे पर सीट बटवारे पर चर्चा होगी और इस पर ही हम चर्चा करेंगे कुछ खास मिमानों का पैनल हमारे साथ इस व了吧 जुड़ चुका है राजीव पांडे जी जो की बीजेपी महराश से प्रवक्ता है वो हमारे साथ जुड़ चुके हैं बोद स्वागत करती हूँ शुद्ट्रा जी आपका भी जेपी सिंग वरिष्ट पत्रकार महराश्ट से बहुत-बहुत स्वागत है सर आपका भी देवकी नंदन मिश्वाजी जो की पॉलिटिकल एनालिस्ट है वो हमारे साथ जुड़े हुए हैं बहुत स्वागत है सर आपका भी तो चलिए हम चर्चा की शिरुवात करेंगे महराश्ट में जो सियासी गड़ित है उस पे बात करते हैं कि नंदन मिश्वाजी किस तरीके से आप देखते हैं सूची आई है लेकिन अभी भी देखिए कुछ सीटों पर पेंच फसा हुआ है दोनों ही दलकी हम बात करें तो करिश्मा देखिए जब गठबंधन में चुनाव लड़ा जाता है किसी राज्य में हो या देश में हो तो जो पार्टी होती है गठबंधन की उनके बीच आपस में ये तना तनी चलती है तब तक जब तक नामांकन कंप्लीट नहीं हो जाता है और कई वार ऐसा होता है कि न महा राष्ट में जो महा यूती है और जो महा गठबंधन है वो निन दो के बीच ही लडाई है बाकी कोई तीसरी फोर्स नहीं है अगर कोई तीसरी फोर्स की बात कर रहा है तो ये बात पूरी तरीके से गलत है जैसे पूरे देश में जब 2024 का लोगसभा का चुनाव हो रहा और इसके अलावा महा राष्टा में कोई बात कुछ भी करता रहा है आप चाहे अबू आजमी साहब भी बात कर रहे हैं 25 सीट हमको चाहिए 20 सीट चाहिए उनको 20 सीट वहां क्या करेंगे लिए 20-25 सीटों पर उन्होंने लडा चुनाओ कभी नहीं लडा तो जब लडा ही न है कि चुकि आमने सामने की हाइट है जब कभी भी आमने सामने की फाइट होती है तो उसमें जो कॉंग्रेस होती है उसको थोड़ा सा बेनफिट होता है आप 2024 लोग सभा का चुनाओ देखिए सबसे ज़्यादा सीटें महाराश्ता में कोंग्रेस ने जीती थी 13 सीटें हुई थी लेकिन चुकि वहां पर बुद्धाव ठाकरे के नेतित में महागट बंदन चुनाव लड़ रहा है इस वज़े से उनको मुझे लगता नहीं है कि कॉंग्रेस ज्यादा सीटों पर लड़ेगी जो कॉंग्रेस को सीखें मिली है समाजवादी पार्टी को हाला कि आपका आज एक बयान आया है कि आम आत्मी पार्टी महारास्टा में चुनाव नहीं लड़ेगी अब कि कॉंग्रेस के साथ कोई बात हुई होगी तभी उन्होंने इस तरह का बयान दिया है लेकिन इसके अलावा जो अम्लेटकर की पार्टी है वो भी टिकट मांग रही अम्लेटकर। पार्टी भी चाहती है कि वो महागट बंधन में आए और अगर वो महागट बंधन में चुनाव लड़ती है हलाक लोगसभा चुनाव के दवरान भी उनसे बारता चल लही थी लेकिन महागट बंधन में मतलब इंडिया ब्लॉक में उन्हें सामिल नहीं किया गया कुछ सीटो की सरकार चल चुकी है जो महायूती की है तो इंडिया गटवंधन और महायूती इन दोनों के बीच ही लड़ाई होनी है और लड़ाई बहुत ही काटे की होगी 2024 लोग सबाचनाव में जिस तरीके का रिजल्ट आया है वह आएगा या फिर उसके इतर कोई रिजल्ट आएगा इसके लिए थोड़ा सा इंतजार करना पड़ाई यानि कि आपका कहना है मुकाबला काफी दिल्चस्प रहेगा लेकिन अब चलिए हम स्केट्चा को आगे भी बढ़ाते हैं चुत्रा बाथम जी क्या कॉंग्रेस संतुष्ट है सीच शेरिंग को लेकर कोई मन बुठाब आप तक कुछ नहीं देखिए जैसा आप सब जानते हैं कि इंडिया गड़ बंदन की सबसे प्रथम प्रायोर्टी यही है कि वो इस महायूती की जो सरकार है जो गतारों की सरकार है उसको किस तरीके से महराष्टरा से निकाल बाहर करके महराष्टरा की चंत्रा को न्याय दिलाना है वो हमारी जैसे आपने रेखा कि हमारे यहां पर लोकतंत्र है और सभी को समान समानतर दी जाती है तो 1990-1990 का यह फॉर्मूला हमने लाया है सब के सामने ना कि जैसे आप महायूती में देख रहे हैं जहां पर BJP 99 पर गंटेस कर रही है एकना चिंदे जी का चेहरा रख रहे हैं सामने लेकिन 45 पर उनको समेट रहे हैं और अजीत्मवार जी को तो सिर्थ 38 पर ही वो समेट दे रहे हैं चित्रा जी रोकना चाहूंगे आपको क्योंकि इस वक्त कुछ रेक्शन सामने आ रहे हैं मॉंबाई BJP अद्यक्ष उनकी तरफ से कुछ बयान सामने आ रहा है आशी शेलार अब इस सामने उम्मिद्वार कोन आएगा कुन सा दल आएगा कुन सा चुनाव चुन रहेगा उस आधर पर हम अमरे वुवेदर भूशित करेंगे राख खाकरे के पिटे जोने आप इठाकरे वह अब वरली से विलासवा चुनाव रटने माले हैं आपने वरली से नहीं रटने हुआ है आपने वह वह मुख्यमिद्रियों के सास्थ देखिए मेरा व्यक्तिगत सोच है और मेरे ज़से सोच रखने वाले राजनीती में काफ अधर भी काफिलोग हो सकते हैं आज तक राश्ठाकरे जीने हिंदुतों की भूमिकाली रिष्टों को निभाया है दलों के अंदर और दलों के बाहर भी तो इस प्रकार के रिष्टों को निभाना है महाराष्टा की संस्कृति की परंबरा है हमारे में आपस में तिनों दल में महायूति में कुई जगडा ने सदा सरौन pişरजी के उमेद्वारी का विरोध में नहीं कर रहा हूँ मैं ये पहल कर रहा हूँ माननमुख्यमंत्री उपमुख्यमंत्री जिसे कि तिनो दिल मिलकर हम उस परंपरा को आके बढ़ा सकते है क्या और हमी ठाकरूजी को बुरा समर्दन दे सकते है चाल आपने प्रिवार का युगा एक नेतुच तो आगे अब यह निरने अंतीम था तीनो नेताहों को करना है उस तेनों का निरने अंतीम उन्धहुं पर जो पर आएंगे तो इसकी पूरी जानकारी नहीं है और पूरी जानकारी के बिना बोलना इठीक नहीं है लेकिन मैं as a policy as a मेरा मत कह सकता हूं not on this incidence कि हम आलोचना टीकाटी पढ़नी जरूर करें कुछ मर्याद रख कर और इसकी शुर्वा सेंजे राउट स्वैम करें ऐसा मेरा कहना है तो सवाल यही है चुत्रा जी कि आखिर कॉंग्रोस में जैसा कि आप कह रखिए कौंग्रोस भी अपने अच्छे परफ़ॉर्मेंस की वज़े से दावेदार यहां पर ठोक रही है कि अधिक से अधिक सीटे मिलें लेकिन सवाल यह है कि कैसे आखिर सभी दल जो है उनके दि ताउस के डीजाओं आठी है तो, मैं आप से चाहतां कि कोंग्रेस में लोकतंत्रा एज और यहां, आप यह एक हैoya खैलवी मैं हिए हो रही है और हर कोई अपना डावा आट एक हो आप पैश कर रहा है और हर कोई चाहता है कि जो इन्विया गडबंदन की जो भी समीकरण है उसमें उनका कही न कही एक अच्छा युग्दान रहे और जन्ता की जो अर्मान है उनको कही न कही न कही पूरा करने का उन्हें भी एक सुनेरा मौका मिले मैं आपको यहां पर बताना चाहूंगी कि 1,333 अप्लिकेशन हमें कॉंग्रेस पार्टी को मिले हैं 288 सीट के लिए तो आप समझ सकते हैं कि on an average 6-7 अप्लिकेशन हमें मिले हैं तो यहां पर जब हम सीट बटवारा कर रहे हैं उसके बाद में जो कैंडिडेट की जो गोश्टा होने वाली है तो जो भी जिनको नहीं मिलेगा यह मौका चुनाव लड़ने का जो रिबेल्स के भूमिका लेंगे हमने हर्याना में टेका है कि रिबेल्स इस तरीके से हमें अच्छा गात लगाया हुआ ता इस तरह हम चाहते हैं कहीं न कहीं हम खरेक पेक समांजर से तै करके और फिर हम बाकी की जो सीट है उसको हम आगे लेके जाए उन्टे नामों की भोश्टना करें तो यह स्ट्राटिजी के पहत चल रहा है और इसमें परेशान होने कोई बात है यहाँ पर अगर अगर आप महायुती के अगर बात करें आप कहते हैं कि एक ना छिंदे का चेहरा है उसके साथ मैं आपको बताना चाहूंगी कि बीजेपी से तवारा खड़क के जो इंडिपेंडनेंस है उसक्सेषफली आने भी नहीं तेंगे तो ऐसे सम्भावना है को तो हम यहां पे पीछे से घात नहीं लगाते हैं, यहां पे जो भी conversations हो रहे हैं, वो openly हो रहे हैं, ताकि सभी की सिंसर्ष्टी हो, और कोई मनमुटाव यहां पे नहीं है. आपके सवाल का जवाब मैं राजीव पांडे जी से लेना चाहूंगी, राजीव जी, महा विकास घारी में हेल्दी फाइट है, वहां पे कुछ भी, कोई भी यहां पे मनमुटाव नहीं है, महा युति की अगर हम बात करें, क्या जवाब देंगे सर्ष्मा जी नमस्कार, जी तरी फाइट चलना है, लेकिन हो हेल्दी है, क्यार कॉंग्रेस पार्टी जो भी कहती है, उसका कोई बहुत जादा प्रभाव नहीं है, कि कॉंग्रेस, महाराष्ट्रा में विदर्भ को छोड़कर कहीं दिखाई तो देती नहीं है, जिसे देश में भी बहुत ही कम जग अज दो पार्टिया है, आज देखिये कि NCP और शिवसेना के विविटन के बाद, आज छोटी छोटी पार्टिया है, लेल शिवसेना और रियल NCP, तो महायुती के साथ है, इसके बाद जो बची हुए छोटी सी पार्टी है, चाहे वो शिवसेना UBT हो, या NCP शरत पवार ज आप इससे एमेजन कर सकते हैं कि कॉंग्रेस की जो इस्थती है महाराश्यों किस प्रकार्टी हो गई है वो कहीं से भी चुना आप अगर आप कुछ दिन पहले तक देखिए जब 15 साल सरकार थी तो इनके मुख्यमंतरी थी और NCP इनकी सहयोगी पार्टी थी आज NCP के मैक्सिम दस बारा विदायक वाली सिफसे ना UBT वह इनके साथ है लेकिन उन्होंने इनको इतना दबाया कि यह बराबरी पर चुनाव लग रहा है मैं एक मत बतना चाहता हूं आपको कि महराश्यों आज के रिविक में जो MBA है इसकी महराश्यों विकासेजारी इसकी जो तीन पार्ट ठागरे जी की सिफसे ना UBT की बात कर रहे हैं यह मुंगाइ ठागरे को करन की पार्टी बच गई है और यह लोग केवल अब इनको हमसे लड़ने की ज़ुरत नहीं है यह जानते हैं कि सरकार माईटी की बन नहीं है अपने से लड़ रहे हैं एक दूसरे से कि हम कितनी सीटो का इन्होंने वो काठ की हाड़ी बार बार तो चरती देने जूट एक रिजर्वेशन और दूसरा इन्होंने समविधान की बात पह करके लोगों को इन्होंने हमको कुछ डेंट लगा है हमको कम सीते आई अब यह बात नहीं है यही हाल आपने अभी हर्याना में देखी है प जो हमने काम किया है एक बात और मैं कह देना चाहता हूं कि जितने अनलूस्ट है और अनलिसिस करते रहेंगे भारते जंता पंक साल देवेशन जी के निचलत्यमें जो काम हुआ था इसलिए जो हमने काम किया तो हमको प्रतिसाद मिला जंता के आशिक बाद मिला 2019 में 70% का र वह 153 के करीब आई अगर अगर आप सिबसे ना यूविटी की स्थिति देख ले तो उनकी क्या स्थिति है को 124 लड़ते थे अभी हो 85-90 के बीच मलागे हैं हम ने जो काम किया है महाराष्ट में हम उस अधार पर चुनाओ में जा रहे हैं काम और प्लस भारते जिन्ता पाटी की आईडोलोजी है इस दोनों को लेकर के हम सामने जाएंगे और महायूटी को महराष्ट्रा के लोगों का आश्रवाद देख चलिए तो उमीद और दावे यहां पर लगाता है जी चित्रा कुछ चित्रा जी कुछ कहना चाहते है जी बात रखे जाओंगी इनोंने ब्रेश आप प्रावत्ता बन जाई है जाए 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 एहमद अगर संगम नेर में, क्यूं इंके वेप सनीजी पे उतर के आ रहे हैं और महिला विरोगी बाते कर रहे हैं, तो इन्हों प्ले काम के ओपर बिल्कुल भी कॉंपिडेंस नहीं है, इन्होंने क्या काम किया है, इन्होंने सिर्फ और अधर्वाराथी अस्मिता को धराश है, आप किस तरीके से देखते हैं महाराश के सेलेक्शन को अभी तो देखें सीज शेरिंग को ही लेके जद्दो जैन जा रही है, देखें गरिश्मा जी सबसे पहले मैं ये कहना चाहूंगा कि 2004 का चुनाओ भी विधान साबा का मैंने नज्जीक से देखा है, जब बाला सा 2020 में हम यहां महाराश कर और मुंबई की धर्ती पर देख रहे हैं, तीन गडबंद, दो गडबंदर प्रमुक हैं और दो चोटी, दो जो तानी पाटिया है, जो राजी काई की पाटिया है, वो चुनाओ लड़ रही है, प्रकास अंबेटकर वो अंशित अगाडी से चुना हैं, वो कॉंग्रिस पाटिय इस वज़े से हारी, क्योंकि प्रकास अंबेटकर की पाटिया वहाँ पर वीस हजार, तीस हजार, पंदरा हजार वोट ले लिये थे, और दूसरी महतवपूर्ण जो बास है, वो यह है कि राज ठागरे इस बार अकेले चुनाओ लड़ रहे है राज ठागरे की पाटिय ने एक प्रंड लिया है कि जो 2009 के विधानसबाद चिनाओं में उनको सीटे मिली थी, यानि कि करीब जो 14 सीटे मिली थी, उससे ज्यादा सीटे वो जीत कर इस बार आए, तो मैं आपको बता दू कि राज ठागरे की पाटिय जहां-जहां खड़ी ह राज ठागरे के जो बेटे हैं, अमित ठागरे, उनके खिलाब कोई पाटिय अपना उमिदवार खड़ा न करे, उनको जो है, उनको जो है, उनके खिलाब कोई चुनाओ न लड़े, ये इसके पिशे कहने के वज़ा क्या है, क्योंकि बहुत सारे निता इजबार दिन्ली से, जो महायूती को आदेश आया है, महायूती के निताओं को आदेश आया है, वो यही आया है कि लीड फ्रॉम दा फ्रेंट, आपको ग्राउंड जीरो पर जाना पर जाकर चुनाओ लड़ रहा है, ये उन्हें धिन्ली आला कमान ने साब तोर पर कहा है, क्योंकि एक सीट से अगर बड़ा निता चुनाओ लड़ता है, तो अगल बगल की दस सीटों पर उसका असर पड़ता है, ये आपने पहले भी देखा होगा कई सीटों पर, तो तो मैं आपको बताओं कि दोनों ही गड़ बंदन, हरे वो महायूती हो, या महामिकास आगाडी हो, ये एक लड़ाई तो आपस में लड़ रहे हैं, और एक लड़ाई खुद के अंदर लड़ रहे हैं, कि कहीं ऐसा नहों कि हमारे साथ वाले सायोगी गड़ बंदन की जो प बता दे, BJP ने जारी की है, दूसरी लिस्ट, 22 उमीदवारों की दूसरी लिस्ट जारी की है, इस वक्क की बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, सीट शीरिंग को लेकर लगातार जो माथा पक्ची है, वो जारी है, तो वहीं इसी कड़ी में बड़ी खबर, BJP ने अपनी बना हुआ है, और सीट शेरिंग को लेकर जड़ो जारी है, अलग-अलग गलो में, तो माराश्च में सीट शेरिंग को लेकर लगातार देखिए, अब बात हो रही है, और BJP ने अब अपनी दूसरी लिस्ट जारी की है, जिसमें 22 उमीदवार है, राजीव पांडे जी, BJP प्रवक्ता, इस वक्त हमाई साथ जुड़े हुए है, राजीव जी, आप दूसरी लिस्ट जारी हो चुकी है, लेकिन ये कहा जा रहा था, और इस तरीके की बाते कही जारी थी, कि जो पहली लिस्ट सामने आई BJP की, उसमें कही न कही परिवारवाद की जलक देखने को मिल परिवारवाद की जो बात है, कि किसी के परिवार में पॉलिटिशन है, तो दूसरा पॉलिटिशन पैदा नहीं होगा, ऐसी बात पही है, परिवारवाद वहां है, जैसे कुछ पार्टिया है, इसका फ्यूचर प्रेसिडेंट आप रिखने कर सकते हैं, जैसे सुनिया गां जी थी, उसके अधुआ होगा कि राहुल गांधी जी इनके निता बनेंगे, फिर आभी देखेए, भाई के साथ बेहन अभी वनियाद से चुनाव लड़ रही है, ब्यार में इतने नथा लालु परशाट जाएबर जी क्या फेमई पहले लालु जी रहे, फिराभरी जी है यह इसन और दूस्रा प्रिवेर्वार्वार का परिवार्वार के भाट है 126 तो अच्पाँ यह अइसे सामने है hopes to परिवारबाद की जलक देखने को मिल रही थी, कुछ नाम जो सामने हैं, जैसे चिनमे राव पाटिल के पुत्रों हैं, अमोल पाटिल, उनको टिकेट दे दिया गया, जे? परिवारबाद की बात उससे नहीं होती करिश्वाजी, जहां पर पूरी की पूरी पाटि एक परिवार के कंट्रोल में है, जैसे कॉंग्रेस पाटि है, वो सोनिय अगां भी प्राइविट लिम्टेड है, अच्छा, आर्जेडी है, वो लालो पुरसाद प्राइविट लिम् परिष्ट प्रकार है यहां, वो क्या बता सकते हैं कि अगला भी प्राइविट लिम्टेड होने वाला है, क्योंकि पाटी का एक सिस्टम है, अगर आप सारे अध्वाक्ष को निकाल, जब सोनिय अगां भाटी जी लिए तीस साल, पच्चीस साल तर लिगाता है, उनों नही जेए का नेत्रत केवल परिवार कर सकता है, इसको जい से अभी समझोरी के खाटी है, वाले पहले खुलाम शी के अभाटी के अभाटी है, अभाल के अध्वार वाटी को आपको समझना पड़ेगा, ऐसा है जनरलिस्त तो जनर्लिस्त के तो दूसरे लोग आसकते हैं परिवा प्रब्लम क्यों है यह कभी ठोल के उनके बारे में गलते हैं और यह अभी तो उनको नेता भी नहीं मानते हैं आपको इसमें क्यों नहीं होती है आप उनके बारे में हर बार जूट पहलाते हैं आपको शर्मानी चाहिए राजीटी ऐसे सब बात करते हैं तो बीजेवी के परिवार परिवार है बाकी सब परिवार क्या अब देश के नहीं है ऐसी बात करते हो आप जाजीव जी जावब नहीं देखा, मैंने कुछ भी मैंने किसी मैंने तो एक और आपको बताया कि परिवारबाद किसे कहते हैं, पित्रा जी आप इस तरह के शरम आनी चाहिए आप, किसको आप क्या मोलें आप जानिये, आज सब पूरे देश को पता है, आज सब को पूरे दे तीन लोग मिलकर के डिसीजन लेते हैं, बैठते हैं, चुनिया जी, राहूल जी और प्रियंका जी, और कोरें कॉंग्रस में, आप बतायने से थोड़ी मानेंगे, आपके बोलने से थोड़ी कोई मान लेगा, कि क्या परिस्थिती है, और क्या वालु पुसाद्याद जी के परिवार कोई है, बुलैंज जी के घे तो ब करिवार किसी में कई है, समाधवाद एाफ़ी पाटी ये औरकिक, आप्के आखे बंदे तो आप के बंदे तो आपके चारव में इस्निन में, और गवार गरेंगे, आपके अचलिए टीक, चलिए, घड़े हो, परस्टल इयु करने नहीं तो बैतर होगा अब देवकी नंदन जी मैं लोटूंगी राजीव जी जे कुछ कहना चाहते है राजीव जी आपका और रहे वह दोने को हम एक सार तक चर्चा कर रहे हैं रोकना चाहूंगी मैं उम्मीद करते हूं कि आगे इस तरीके के परसल अटक नहीं हो देवकी नंदन जी सवाल यह है अब मेरा अगर हम महाविकास अगाडी की भी बात करें तो यहां पर कह रहे हैं नाना पठोली की तरफ से का जाता है कि आप सहमती बन रही है कि सबको इकवल-इकवल सीट्स पिले संजय राउत कहते हैं कि शिवजेना यूबिट को जस तरीके से महाराश की जनता को क्रिकेट देखना और खेलना बहुत पसंद है वह हमेशा चाहते हैं कि शिवजेना जो है वह शतक पार करें तो इस तरीके कि जब बयान सामने आते क्या लगत है आपको कहीं न कहीं इसी से समझा जा सकता है कि कुछ क्लारिटी अभी फिलाल नहीं है आग 26 तारीक है तिस तारीक लास डेट है पर्चा बाखिला की तो स्वाभाविक से बात है कि कल से परसों तक निश्चित तोर पर सारे जो कंडिरेट उनके नाम बाहर आ जाएंगे औ थापस में ये कंफिलिक्ट चलता ही चलता है और हर पार्टी जू 학ाती है कि जो मेरे लड़ती है कि उसका चीफ मिस्टर वन चीफ मिस्टर तभी बन सकता है जब ज्यादा सीथ पर लड़ेगी और ज्यादा सीथ जीतेगी जन्न hij पार्टी हो या चाहे हो रहा इसके नतीजे अगर भारती जंता पार्टी के फेवर में आते हैं तो आप ये मान के चलिए मेरी बात अभी आप अपने डायरी में नोट कर लीजिए कि ये मिस्टर सिंदे चीफ मिस्टर नहीं होंगे ये मैं ऐसे नहीं कह रहा हूं इसी तरीके से कॉंग्रेस में चाह सरकार है सर एक सवाल मेरा इसमेफी गटबंधन वाली सरकार जादा दिन तक नहीं चल पाती है कुछ ना कुछ कॉंच होते ही रहते हैं गटबंधन की सरकार दो देखिए क्या है गटबंधन का दौर 2004 से सुरू हुआ 2014 तक चला 2004 से पहले अटल वियारी बाजपई ने गटबंधन की सुरूआत करी और अटल जी का गटबंधन चला करी 6-7 साल तक उसके बाद UPA ने गटबंधन बनाया और UPA का गटबंधन दो टर्म इस देश में राज किया उसके बाद इंडिये आया तीसरी बाद जब 2014 में नरेंद मोदी जी आये तो नरेंद मोदी जी प्रधान मंत्री का चेरा जरूर थे लेकिन वो चुना एंडिये लड़ रहा था अब मैं फिर वही बात तो हूंगा कि जैसे ही भारतिये जनता पार्टी असपस्ट बहुमत पाई देश में वो एंडिये गायव हो गया 10 साल तक भारतिये जनता पार्टी की सरकार चल लही थी एंडिये की सरकार नहीं चल लही थी लेकिन जैसे ही भारतिये पार्टी 2024 के चुनाव में नमबर नीचे उसका हुआ बहुमत में नहीं आई यह उसके तो भारतिय जंता पार्टी अगर जादा सीटे जीतती है और उसे लगता है कि वो भूमत की सरकार बना सकती है भले भले सिंदे की पार्टी को उसके तोड़ना पड़े तो भारती जनता पार्टी बनेगा ये आप अपनी डायरी में नोट कर लीजिए ये जब नतीजें आएंगे उस दिन आप पर बात दिखिए राजी पांडी जी क्या कहेंगे फिर इस पर तो वो परिवार की जो बात मुदी जी करते हैं जो बात भारती जनता पार्टी के नेता करते हैं या जो और लोग भी करते हैं उससे कोई इतर परिवारवाद है टिकट बटने वो महारास्ता इसमें दो जगा चुना हो रहा है हरियाना में चुना हुआ बीजेपी ने अपने यक्स चीफ मिनिस्टर है उसकी बेटी लड़ रही है, बेटा लड़ रहा, मतलब एक एक परिवार में दो दो तिन तिन टिकट दिये गए हैं, तो परिवारवाद की परिवासा जो राजी पांडी जी प्रवक्ता वो तो कहेंगे ही, जो परिवासा वो बता रहे हैं, वो इते को अपने संथान में संपादक बना दू तो ये परिवारवात है, तो फिर ये परिवार तो हर पार्टी में, हर कुन्वे में चल रहा है, एक मिन, ऐक वर चलना जो परिवारवाद अब क्या होता है परिवारवाद का क्या है कि आप जब आप ही अध्यक्ष है और अगला अध्यक्ष भी आप है तो आप उस पूरी पार्टी की सभी चीजों पर उसकी आइडियोगली कुछ नहीं है जो प्राइबेट इम्टेट पार्टी लोगों ने बना रखी है, जो हम कहेंगे वो मेरी पार्टी की आइडिलोजी है, इस देश में भारते जनता पार्टी और कॉमिनिस्क पार्टी अब जो बची नहीं है, इनका कैडर बेस्क पार्टी था, अभी आपने सुना होगा, ये परिवारबाद की पराकास्ठा ये सब बाते हैं, कि हम तै करेंगे, बाबा सहब अम्बेटकर को बाद में भारत रख्रा अपने परिवार के लोगों को पहले भारत रख्रा, नरुजी नहें अपने आपको ही रितो, अभारत रख्रा के लिए, और खुद को ही भारत बावा सहब अमबेडकर जी को कम मिला भारत में जब नॉन गोर्मेंट कॉंगरस सरकार आई परिवारवाद यह है और जहां तक इन्होंने कहा कि NDA की सरकार मोधी जी की सरकार मोधी जी कहते है भारत के समिधाल जो बावा सहब अमबेडकर जी के में बढ़ा है उसमें आटकिल 74 है सबसेक्शन रब वो कहता है कि भारत की जो सरकार होती है उसको मिलकर को सरकार कहते है तो प्रधान मंत्री की सरकार होती है सर चाहे भले ही उसमें कई भी पार्टिया हो अब लोगों को लगता है कि 240 आने के माद चलिए ठीक है राजीव जी इस डेपिनेशन को समझना अब ही तक आपने पूरी चीजों को सुना सर लेकिन बैस बात वही पर आ जाती है जुस तरीके से आप कह रहे थे कि आमेटकर की पार्टी और उसके बाद व्राज ठाकरे की पार्टी आखर किस तरीके से कहां पर नफा नुकसान पहुंचाती है ये फिलाल देखना होगा ल जरांगे को गया है और जरांगे ने भी अपनी कुछ उमिदवारों की सूची आप तक जारी की है तीन दिन बाकी है जैसे कि सारे पाइनल सूची आजाएगी लेकिन मैं आपको बताओ करिश्मा जी कि 24 घंटे बहुत ज्यादा कुरूशल है 24 घंटो में ही सभी पार्टियों को अपने सभी उमिदवारों की पाइनल सूची जाहिर करनी होगी क्योंकि उसके बाद जो है लीगल टेक्निकल जो है प्रोसेद होता है उसमें भी एक दिन से देड़ दिन का समय लगता है जो अपनी संपत्ति और सब भोशित करने के लिए तो मैं एक चीज़ आपको यहां पर यह बता दूँ कि जिसे कि मिश्रा जी कह रहे थे कि जो पार्टी सबसे ज्यादा उमिदवार अपने उतारेगी जिसे भारती जिन्ता पार्टी इसमें लीड कर रही है भारती जिन्ता पार्टी ने 121 उमिदवारों का नाम भोशित कर तो मिश्री तोर पे ज्यादा उमिदवार अगर जीतते हैं तो मुख्यमंत्री पत्पे दावेदार के रूप में भारती जिन्ता पार्टी आएगी और भारती जिन्ता पार्टी की तरफ से जो भी उमिदवार होंगे जो विदायक दल के निता बनेंगे वो मुख्यमंत्री बन सकते हैं, यही चिंता उधोर ठाक्रे की शुसना को है, उधोर ठाक्रे चाह रहे थे कि 115 सीटों पर सुनाओ लड़े, फिर घटकर वो सौ पर आ गए, और अभी 90-90 का फॉर्मूला बना है, यानि 270 प्लस 18, और 18 सीटों में समाजवाधी पार्टी कम से कम 5 सीटों से इसे मां कर दिया वीवन्डी वैस्त, मांकूर्द की सीट और शीवाजिनगर की सीट, धुले और माले काव की सीट, यह किसी भी हाल में समाजवाधी पार्टी छोड़ना नहीं चाह रही है, और साथ में समाजवाधी ब्रिगड है, और भी छोटी छोटी अज़े पार्टी हैं, तो 18 वो अपनी जो सहयोगी दल है उनको देना चाह रही है जो अगाड़ी है लेकिन यहाँ सबसे बड़ा पेश होई है कि जो ज्यादा सीटे लड़ेंगे उनहीं का बुख्यमंत्री बनेगा यह बात उदम साफ ए क्लियर कट है और इसी वज़े से अभी तर जो मंसल चल रहा है य उन्होंने चिनाव जीता और चिनाव जीतने के बाद आब वहाँ पर चार केंडेट हो गए बीज़ेपी की तो बीज़ेपी वहाँ पर यह तैनी कर पारी है कि चहरा कौन होगा अंधेरी इस की सीट है जहां मुझी पडेल बीज़ेपी के है और प्रदीश शर्मा जो एक्स इनकाउंटर स्वेटलिस्टाउं की पत्नी शिनाव लड़ना चाहरी थे जहां शिवसेना और यानि एकनाश शिंदे की सेना और बीज़ेपी में कला मची हुई है वर्सुवा किसी जहां संजय पांडे बीज़ेपी सी मांग रहा है और वहाँ पर तील उमिदवार और है औ लिए लड़ाई में पिशले कई तीस सलों से कि यहां पर इतने ज्यादा जलों का गटबंधन है और सबको गत चलना है क्यूंकि यह लड़ाई इस बार जितनी प्रूतिष्टा की बात उठाकरे के लिए उससे ज़्यादा देवेंदर पर्णविस के लिए है, क्योंकि देवेंदर पर्णविस की लेडर्शिप में ये पुरा चुनाव लड़ा जा रहा है, लोग सभा एकना शिंदे की लेडर्शिप में लड़ा गया था, तो देवेंदर पर्णविस को ये पता है, कि अगर ये च चुनाव को महायुती को जीतना है और यही स्थिती महाविकास अगाडी में आजा है धर्याना में कॉंग्रे जीती होती तो निश्यत तौर पे आज कॉंग्रेस भी 100 सेटों के निश्यत मानने के लिए बिल्टु तैयार नहीं होती लेकिन आज स्थिती यह है कि 90 सेटे भी अब यह तैया नहीं किया जा सकता कि भारती जन्ता पार्टी और कॉंग्रेस के साथ कौन सा अन्य दल रहेगा कोई भी कहीं भी कभी जा सकता है बिल्कुल ठीका और सर राजनती में यह संभावनाय तो लगी ही रहती है और देखिए दोनों प्रवक्ता किस तरीके से मुस्क्रा रखें जैसे आपने बोला कि दल बतल हो सकता है चले समय की कमी है एक छोटा सा कॉमेंट मैं सबसे लेना चाहूंगी चित्रा जी छोटा सा क करिश्मा जी आपके प्रोग्राम के चलते हुए महायूती का बहुत बड़ा महा जूट जो है कि उन्होंने 121 सीटे जो डिक्लेर करी है तामी एकना चिंदेची के चहरे के साथ आथ तो सीएम चहरे के साथ वो ते जड़ा रहे थे और कहीं ने कहीं आप ता पोल्स वो होने महीनों में अजीरित पावी को जिस तरीके से इनोगों ने टागेट किया था इनोंने का था कि एक उसरे के साथ बैटने पर इनको उल्टिया आती है और नजाने ही क्या उन्होंने एक उसरे के साथ दखवास कि थी इंपक्त इनकी जो लागली बहें योजना जो टैक्षिप और नजाने डाएंपराइख में जाला देख रहें जाएंटे को जो पापिट अपर इनकी इनकी जाम योजना में महात घोंग इस पार दोर्षा देख जुकी एंचेर के टैके साथ टाहत कर थे हैंग्या मैं के लिड़का उन्हा तिस पूछा उनकी इनकी बाटिगा नहाए महारास्ट्रा में चुनाव लगने जा रहे है तो सीजी भी बात है जो हमारा पांच न्याव और पचीज गारंटी का जो हमारा तो हर चुनाव होता है वह पोलिटिकल पार्टी अपने विशे को लेकर पर जाती है मैं कई चैनल पर कहता हूँ कि अगर हम उने थाम किया है तो महारास्ट्री जन्ता हमें वोट देगी और मैंने अपने ओपनिंग कमेंच पर भी का था जहां तक बात है कि सीम कौन होंगे यह सीट से तैन ही होता है हम चुनाव लड़ते थे जब पहली बार यतीश कुमार जी सीम बने थे उसमें भारते जन्ता पार्टी की सीटों की संख्या ज्यादा थी और अंतीम बार जब अभी है तो हमारी है बहत्तर सीटे और उनकी 40 सीटे है वियार में लेकिन वह हमारे मुख मुख मंत्री है तो यह बात करने की ज़रूरत नहीं है मेरे हिसाथ से क्युकि मुख मंत्री वह है इस्यू यह हुआ था कि एक नाथ ठाकरे जी सीम बनने के लिए उधर गए फिर वो कह रहे हमें तो सीम डिकलियर करो वो कह रहें नहीं अब तो आपको यह सीट दोर यही करेंगी मुख्य मंत्री आखिर कौन होगा ठीक एक सिस्टम के साथ पार्टी चलती है ठीके सर मुझे एडिबेट क्लोज करना पड़ेगा लेकिन देवकी नंदन जी क्विक कॉमेंट क्विक बिल्कुल ठीक बात है देखे क्या है कि आज की तारिक में जो सिच्वेशन हम नजर हमको आ रही है पोस्ट पोल एलायंस हो रहा है जब रिजल्ट आ जाएगा उसके बाद क्या होगा इसका कोई ठीकाना नहीं है क्योंकि यह जो पार्टियां है चाहे सिंदे गोठो यह दोनों कहीं से टूप करके आया है यह दोनों कहां जाएंगे इसका कोई ठीकाना नहीं है और इसके साथ साथ सिवसेना की बात भीर सही है कि सिवसेना भी क्या बीजेपी के साथ रहेगी या किसी और सारी कॉंग्रेस के साथ रहेगी या किसी और के साथ जाएगी इसका भी कोई ठिकाना नहीं है इस नाते महाराष्ट की राजनीती में सबसे महत्वपूर होगा 25 नौंबर की तारी जिस दिन रिजल्ट आएंगे 23 नौंबर को जब रिजल्ट आएगा तभी ये पता चल पाएगा कि महां कौन कि इसके साथ है याने कि हमें महाराष की चुनावों में थोड़ा सा इंतजार जो है सीधा रिजल्ट का करना होगा ठीक है सब बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी लोगों का अमारे साथ जुड़ने के लिए बहुत सार्थक ये चर्चा रखी है महाराष के गणित को हमने तो फिलाल हमारी खास बुलेटिन में इतना ही देश और दुनिया की बाकी खबरों के लिए आप देखते रहे हैं भारत एक्स्प्रस